और ये 2022 के पेपर में आया हुआ है कहता है given the below extract the balance sheet आपके पास balance sheet में equity share है और preference share भी है जिसके उपर 8% का rate है general reserve है profit and loss है statutory reserve है और debenture है trade payable tangible assets goodwill inventory trade receivable cash ठीक है सब prior absorption absorption करने से पहले सवाल क्या कहता है अभी आपने absorption नहीं करना absorption करने से पहले Sina limited जो कि यह है Sina limited decide declare dividend 5% इसने बोला कि हम dividend दे देते हैं तब business Sina liquid taken by the भारत limited भारत limited ने अपना taken कर लिया as on that date following terms यानि इसके business को हमने take over किया कुछ इस term को बिहाफ मानते है ठीक है न इस term को जो भी लिखा हुआ था बिहाफ मानते है यह पार्ट में कहता है कि 50% fixed assets taken over तो हम एक बार working note कर लेते हैं यानि यहाँ पे जो taken over कर रहा है assets बार के बारे में बता रहा है और दूसरी चीज़ आप देखना कहता है कि issue such amount of fully paid debenture चलो यह तो चलेगा sufficient discharge debenture यह भी चलेगा issue such amount of fully paid preference share भारत 125% sufficient यानि one equity share आठ रुपे ऐच फुली पेड़ यानि आपको कई बच्चों को पूछना था कि sir हमें कैसे पता चलेगा कि यह net assets method है यह net payment method है जब आपको बोला जाए कि इतने number of equity issue किया जाएगा तो वो net payment method है जब आपको बोला जाए कि sufficient number issue किया जाएगा number नहीं नहीं बताया जाता तो वो net assets method है पहले PC निकालोगे तो number निकालना पड़ेगा तो सेम इस सवाल में net assets method लग रहा है कहता है 50% fixed assets tangible tangible assets की value अगर हम देखें तो कितने का है हमारा 6 लाग का तो assets मैं format बना लेगा ठीक है पीछे working note कर लेंगे सवाल डन हो जाए यह working note में यहां करता जाऊँगा नीचे और उपर लिखता जाऊँगा ठीक है फिर उसे मिटा देंगे समझना ही यह तो है आपने assets लिख लेते हैं इदर और इसके नीचे क्या लिख लेते हैं liability ठीक है कहता है 50% tangible assets तो आप ध्यान से देखो assets कितने का है छे लाग का assets कितने का है छे लाग का पचास परसेंट tangible assets taken over 100% more than the book value यानि इसके दो हिस्से करो 50% that is 3 लाग और ये भी 3 लाग दोनो 50-50 हो गया कहता है 50% जो assets taken over करेगा कौन भारत limited 100% more than the book value and remaining tangible assets fixed assets taken over 20% less than the book value कहने का मतलब क्या है सर 50% वाला जो है ये तो ले जाएगा 100% उपर 100% उपर that is कितने का सर 6 लाग का और जो remaining वाला है क्या कहता है remaining assets remaining tangible assets are taken over 20% less than the book value 20% less than यानि 20% हम minus कर देंगे 20% कितना वसर 60,000 और इसमें से 60,000 minus करेंगे तो कितना बच्चे का 2,40,000 यानि fix assets जो लिया गया वो 6 प्लस में 2 8,40,000 fix assets 8,40,000 पहले वाले पॉइंट में देख लेजे किसी बच्चे क्योंकि इक पॉइंट समझना बहुत जरूरी है पहले वाले पॉइंट में देख लेजे doubt बिल्कुल गुनुन ने बता दिया 8,40 पहले वाले पॉइंट में बता ये doubt clear है सभी को फर्स्ट पॉइंट चलिए मिरदल होल्डिंग में बोनस इशू वाला शेर नहीं हुआ सारी वीडियो देखिए लास्ट के दो वीडियो में बोनस इशू डिविडेंड अंटेंजेंट लिएबिलिटे सारा करा रखा है अगर किसी में ग्यारा बारा दिख रहा है तो जरूर आप एक बार चैट में लिख देना के सर बारा ही वीडियो है तो एक वीडियो शायद अगर मिसिंग हो गई हो बाई चांस तो फटा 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 अपलोड हो जाएगा चलिए आगे क्या कहता है गुडविल अफ सीन लिमिटेड टेकन ओवर वेल्यू दो दस गुडविल भी ले ले लेंगे तो गुडविल आ जाएगा कितने का कहता है इंवेंट्री टेकन ओवर वेल्यू लेस देन 10% सर इंवेंट्री है कितने का इंवेंट्री सर दो लाख बीस हजार इसमें से कहता है 10% लेस तो 10% लेस कितना होगा 22,000, तो कितने का आएगा, calculator पर करते रो, calculator फटाफा, कितने का, 198, कहता है, trade receivable are taken over book values subject to allow 10% doubtful dates, तो trade receivable, trade receivable मतलब debtor, 2,60,000 है, इसके उपर बोला गया, 10% माइनस कर दो, that is 26,000, तो कितना आगया, 2,00, 34,000, है न, trade payable taken over subject to discount 5%, यहाँ जाएगा, trade payable, अब trade payable है, कितना हमारा, trade payable है, 5,60,000, इस पर discount 5%, तो इसका 5% discount कितने होंगे, 26 यह कितने, 28,000, माइनस करके बताईए, पांच, 32,000, यह मैंने कुछ adjustment किया, बताईए, यह कुछ adjustment किया है, किसी को doubt है, तो बताईए, फटा-फट, मिर्दुल, मलिक, अभी यह तो यहाँ भी था, भाई, मिर्दुल, अभी आप live class में हो, यहाँ पर call भी आ रहा है, same बच्चा है, लग बच्चा है, I don't know, अभी तो live class में था, तो live class में पूछे न, डाउट, Sir, last point repeat कर दो, क्योंकि restart, करना पड़ा था, application, last point क्या कहता है, last point में कहा था, trade payable taken over 5% discount पे, मतलब जो trade payable था, उस पे 10% कम payment करना पड़ेगा, हमें भारत limited, शीन limited को कम payment करेगा, तो 5,60 पे 10%, हमने 5% कम कर दिया, कहता है, एक unrecorded loan था, जो कि हमें मिल गया, liability, 141, is to be discharge by भारत limited, भारत limited ने बोला, unrecorded loan को मैं दे दूँँगा, loan को, unrecorded loan, कितना, 154, ठीक है, अब हम एक बार चेक करेंगे, कि हमने सारे assets और सारे liability ले लिए, क्योंकि rule क्या कहता है, जिस assets और जिस liability का market value दे रखा था तो, उसे तो market value पे लेना, और जिसके बारे मैं नहीं बोला हो, उसे किस value पे ले लेंगे, same value, that is book value पे, ठीक है न, चलिए सर, आगे कहता है, purchase consideration payable by भारत limited, यह तो purchase consideration payable की बात कर रहा है, तो इसका तो मतलब बाद में, ठीक है न, अब हम चेक करते हैं, सर, equity को तो लेना नहीं होता, preference year नहीं लेना होता, general reserve नहीं होना होता, profit and loss नहीं लेना होता, statutory reserve नहीं लेना होता, हाँ, debenture लेना है, debenture that is कितने का है, दो लाग, debenture that is दो लाग, debenture ले लिया, हमने trade payable ले लिया, tangible assets ले लिया, goodwill ले लिया, inventory ले लिया, trade receive लिया, अब cash रह गया, cash कितने का है, 366, 400, एक adjustment यहां कहता है, कि हम acquisition से पहले न, 5% का dividend declare payment कर देंगे, तो भाई साब अगर आप 5% का dividend दोगे, acquisition से पहले तो आपके पास से cash जाएगा, और cash जाएगा, तो cash में आप minus करोगे, तो आपका 5% किस पे payment करोगे, इस 8,00, पे, तो पहले तो इसमें से minus कर दोगे, 5% का dividend, 5% minus कर दोगे, किसका, of 8,00, लैक का, that is 40, अजाएगा, और सारी यह preference dividend भी है, तो यह assumption वैसे pay करो या ना करो फरक नहीं पड़ता, assumption लेना पड़ता है कि preference share dividend भी हम दे रहे हैं, तो 2,00, रुपए पे कितने percent, 8% है ना, दो लाग पे, इंटू, 8%, यह हम cash में से minus कर रहे हैं, क्योंकि payment करेंगा, तो पैसा जाएगा, यहाँ तक समझ मैं आई बात आपको, चलो, discharge वाले point को कह लेते हैं, कि कहता है कि, the issue of such amount of fully paid 14% debenture limited 96%, चलिए, बाद में देखेंगे, क्या आप issue कर रहे हैं, दा issue of such amount of fully paid shares, shares को issue कर रहे हैं, one equity share 10 रुपे वाला देंगे, हम उसे जिसका paid up value इतना रहेगा, और market value आपका दे रखा है 15 रुपे, आगे कहता है, expense of liquidation of seen limited are to be reimbursed by भारत limited, जिसका बताया था आपको, कि भारत limited कहता है, कि इसके खर्चे मैं दूँगा, extent 40,000, actual expense amount 56,400, यानि सर, यहाँ पर 40,000 देने का promise गया है, भारत limited पैसे देगा, 40,000 तक, लेकिन actual expense हो के इतना गया, 56,400, तो भाई, अगर actual expense 56,400 हो गया है, और भारत limited तो सिर्फ कितनी की guarantee ले रहा है, तो बाकि 16,400 जो बचे वो किसको देने पड़ेंगे, इसी को देने पड़ेंगे, तो again cash से कम हो जाएगा, हमारा 16,400, अब जाके हमारा cash का balance आएगा, पर फ्रेंच शेयर का dividend निकालने के लिए, पर फ्रेंच शेयर का dividend आपको दे रखा था, मैं दुबारा यह line भी पढ़ देता हूं, यहाँ पे एक point है, कहता है, the issue of such amount of fully paid 14% debenture, हम उसको debenture देंगे 14%, इन भारत लिमिटेड, भारत लिमिटेड में भाई, 96% as sufficient discharge at 10%, कहता है, जो debenture हमारा scene limited का है, उसे हम premium पे discharge करने वाले हैं, किस पे discharge करने वाले हैं, premium पे और वो भी 20% के, तो जो debenture है न, वो 2,00,000 का था, लेकिन उसका payment का हमने acceptation, 20% का premium ले लिया, that is कितना आ जाएगा, 40,000, यह 24,00, आप मुझे फटा-फट बता दीजिए, इसका minus plus करके क्या आया, दो लाग, 94,000, चलिए assets का total कर दीजिए, और यह सम minus कर देगा, तो PC आ जाएगा हमारा, assets का total, बाकी duty share discharge करने की बाद चल रही है, करें, सर्फ fix assets कितना था, 8,40,000, यह मिट गया, 8,40, और यह भी, यह 2,10 था न, और यह 1,90, एक जीरो कहां चले गया, इन्वेंटरी, एक लाग, 98,000, एक अठानवे, ठीक है, सत्रह लाग, माइनस कर गए, पांच लाग, बत्रिस थाजार, पांच पत्रिस, एक चोवण, 857, that is PC, तो इस सवाल के अंदर इतना ज्यादा कुछ नहीं था, आसान सा सवाल दिया, आसान तो देखो, मैं आसान कहूंगा, बच्चे के प्रेक्टिस के उपर, डिपेंड करता है, कि क्या है, नहीं है, अन्रिकॉर्डिट लॉन ले लिया ना हमने, 154, टोटल साइस है, देख लिए न, एक बर क्या आ रहा है, ट्रेड रिसीवेबल ठीक है, मैंने कितना लिखा, अच्छा मैंने 86 कर दिया, यह, 76 है टोटल, माइनस कर यह, आठ पचास राद है, यहां तक सभी बच्चे को क्लियर है, सर्ड डिबेंचर डिसकाउंट पे होता, तो PC में कैलकुलेशन में उतना अमाउंट लेते हैं, बिल्कुल, अगर डिसकाउंट, देखो सामने वाली कंपनी कितना देने वाला है, उसको वो चीज़े कंसिडर किया जाएगा, 17-76 आएगा, ओके, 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 ठीक है, चलिए, आज कॉस्ट का एक्जाम था, ओनर्स वालों का, सभी का पेपर बहुत आसाना आया था, अब इसने क्या कहा है, कुस्ट में requirement क्या है, calculate purchase consideration और 6 प्लस 3 का है, तो 6 नम्मर का सवाल डन हो गया, और कहता है, purchase consideration को discharge करने का भी बताओ के कैसे कैसे होगा, तो हमें 8,50,000 discharge करना है, हमें discharge कितना करना है, PC हमें बताना है, कितना, 8,50,000, उसके तरीके बता रखें, कैसे कैसे हुआ, पहला point कहता है, सवाल में, the issue such amount of fully paid 10% preference share at a 125%, sufficient to discharge preference share scene limited at a premium 20%, कहता है, भाईया, हम तुम्हारी company के debenture को preference share capital को 20% रेक्सर देंगे, लेकिन, हम अपनी company, यानि B limited, भारत limited कहता है, अपनी company के जो हम preference share देंगे, वो 125% पे देंगे, यानि, तुम्हारे महंगे तो ले ही रहे हैं, लेकिन हम अपने भी महंगे देंगे, तो अगर कहने का मतलब है, तो सबसे पहले हम यह देख लेते हैं, पॉइंट टंबर वन, preference share capital, तो preference share capital अगर देखा जाए, तो था कितना दो लाग, लेकिन दो लाग रुपे हम नहीं लेंगे, हम आपको एक्स्ट्रा पैसे देंगे, यानि 40,000 एक्स्ट्रा, और हम अपनी company के तुम्हें share पता है कितने का देंगे, 125 का, 125 का देंगे, अपनी company का share कितने का देंगे हम, 125 और into मैं आप कर दो, 100 रुपे face value, 100 रुपे क्या होगा, मारा face value, वो बढ़ा चड़ा के तो दे रहा है, तो कितना आ रहा है, 192, 192, number कितने आगे, मैं bracket में लिख देता हूं, number आएंगे, number of preference share, capital कितने, 1920, पहले point को देखिए, पहला point clear है, पढ़ लो एक बर फिर से, third point पर, कहता है, one equity share, 10 रुपे, 8 रुपे paid up, यानि 8 वाला share, 10 रुपे का तो 8 वाला, जिसका कि हमारा market जो valued है, वो 15 रुपे पर share के हिसाब से हुआ है, for every two equity share, हर एक, every two equity share भारत लिमिटेड, और जो present करता है, 100 रुपे का, मैं दुबारा पढ़ देता हूं, देखिए, थोड़ा उपर कर दे, चलिए, इस सभी को मिटा दिया जाए, पढ़ देता हूं, कहता है हम आपको एक equity share, 10 रुपे का एक था, ठीक है, तो इस वाली company में 10 रुपे का एक ही था, आठ रुपे पेड़ वेल्यू, कहता है, आठ रुपे पेड़ वेल्यू, तो आप 10 रुपे का एक, आठ रुपे पेड़ वेल्यू का लेंगे, valued at 15 रुपे पर share, और उस shares को मैंने valuation करा, 15 रुपे पर share for every two, कहता है, for every two equity share held by the Sina Limited, कहता है, सीना Limited के company का share का valuation लगाया गया, बोला गया, तुम्हारी company के share की value कितनी है, 15 रुपे, दो share का, and balance कह दिया गया, आपको cash दे दिया जाएगा, जो भी difference आएगा, cash में payment करेंगे आपको, the market value of equity share, आप हमारी company के share कितने के हैं, 100 रुपे के हैं, यानि हम दो share के बदले 15 रुपे, कहने का मतलब simple सी बात है, भाईया, तुम्हारे पास कितने share थे, 80,000 share थे, अब 80,000 share जो है न, यह हम तुम्हारे 15 रुपे लेंगे, लेकिन एक share नहीं, दो share, आठ लाग का, दस रुपे का, एक share है, अब आठ लाग, येस, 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 दस लाग होगा, एक लाग होगा, एक लाग होगा, सर कुश्चन, पेपर, चार्ट, चैट में, डिस्पली नहीं हो रहा है, सामने कुश्चन पेपर आपको दिख रहा है, पहले ये देखिए, पीछे वर्किंग नोट में देख लेते हैं, आठ रुपे पेड़ प है, ठीक है, और equity share 10 रुपे का था, अब इस सवाल में देखिए, सबसे पहले अगर मैं बताओ, जो कहीं भी नहीं बोला कि ये वाला जो share था, ये कितने का था और कितने का दिख रहा है, ठीक है, हम ये मान लेतने के share 10 रुपे का ही है, तो equity share, नमबर 2, equity share, आठ लाक रुपे था, और बोला गया दो के बदले, खीक है, अब आपके दो share के बदले, तो divided by 2, और आपके shares की valuation जो लगाई गई, वो लगाई गई कितने की 8 रुपे paid up मान लेंगे, तो यानि आपके shares की value अगर देखा जाए, तो सबसे पहले number अगर मैं बोलू, तो कितने number निकले? डिवाइड बगारा करिए, यह तो रुपीज है आठ, हाँ, टोटल यह, 3,20,000, number कितना निकला इसका? 80,000, 40,000 है ना? और आपका आठ वाला share हमारी company का valuation हमका आपके company का जो valuation वो कितने का लगा रहे हैं? पंद्रा, पंद्रा, यानि पंद्रा का मतलब कितने रुपे एक्ष्रा? 7 रुपे, अब लगाईए, 7, 2,80, अब इस सभी का जोड कितना होने वाला है? 8,50, अगर 8,50 नहीं होता तो balancing figure किसमें match कर देंगे? कैश, कितने हार है balancing figure cash में? क्या इन्टु एट हाँ तो ठीक तो है ये टिकर के तो दस अजार कैस का बैलेंस के हमारा दस अजार ये बैलेंसिंग फिगर है एक बार फिर से मैं इस वाले सिचुविशन को सेकिंड को समझा दूआ कहता है भाई या एक equity share तुमारे 10 रुपे का था जिसको हम मान लेंगे कि कितने का 8 का हो गया है यानि 8 से multiply करेंगे और उसको हम 15 रुपे के बरावर का मान रहे हैं for every 2 share दो share तो divide 2 कर दिया हमने तो 2 हो गया पंद्रा का मान रहे हैं यानि 8 वाली चीज आपकी हम 15 मानने जा रहे हैं तो यानि 7 रुपे का premium पर हम आपके shares को acquire करने वाले और बदले में हमारी company का आपको 100 रुपे का share दिया जाएगा तो 100 रुपे का 40,000 यानि 4 लाख रुपे का total नुड़ी से shares मिलने वाला है अगर हिसाब किताब लगा के देखा जाए चार और तीन जो भी था balance cash cash में payment कर दिया तो यह था हमारा show requirement अब अगर आप journal entry करना चाहते हैं इसका तो बहुत easily journal entry हो सकता है business purchase कितने का साहब business purchase आठपचास और टू equity share capital टू preference share capital और टू cash अगर equity share capital preference share capital देखें तो 192 equity share देखा जाए तो 320 अच्छा उपर नेचे हो गया equity share तीन बीज और 192 280 नई security premium में न दस अजार और that is security premium 280 यह question आया था जो कि काफी बच्चों ने skip कर दिया था last time पर अगले सवाल पर आ जाते हैं यह सवाल clear है हमारा 69 number का सवाल done है तो मैं सवाल सारा इसलिए करवा रहा हूं पूरा देखो solution आपके पास है लेकिन एक बार समझ में भी आ जाएगा तो आपको पता चल जागे कि इस तरीके से कर सकते हैं तरह security प्रिम्यम 48,000 रहे गए वह 48,000 रुपए security प्रिम्यम का नहीं है अच्छा हाँ ठीक है यानि आपने 10,000 उसको मैनेस करके बताया था ठीक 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 एक चीज रहे गया यह कितने शेयर थे 1920 ना इसके भी तो प्रिम्यम देंगे हम 1920 इंटू मैंने बोला था न अपनी कंपनी का 25 रुपए का दुआ तो 25 का मनाओ 1920 इंटू 25 कितने होंगे 48, 48 और 280, 280 यह 3,800 हो जाएगा मैंने सीधा आंसर जो बच्चों ने बताया देखे था चलो कोई नहीं